Symphony Sumo versus Crompton Optimus, इन दोनों के बीच बहुत कंफ्यूजन रहता है कि इनमें कौन सा कूलर बेस्ट है। ये दोनों ही सबसे ज़्यादा बिकने वाले एयर कूलर्स हैं। इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस और अपना रिकमेंडेशन बताऊंगा और उसके बाद आपको डाउट ही नहीं रहेगा कि कौन सा कूलर खरीदना चाहिए और कौन सा नहीं। यह वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है और इस वीडियो में मैंने अपना पर्सनल ओपिनियन शेयर किया है। इन दोनों कूलर्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप हमारे रिकमेंडेड कूलर्स की लिस्ट का पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। इस पीडीएफ में मैंने अमेजन और फ्लिपकार्ट दोनों का ही लिंक शेयर किया है। आपको जहां से भी सस्ता कूलर मिलता है आप बाई कर सकते हैं। Crompton Optimus 65 लीटर और 100 लीटर के वाटर टैंक की कैपेसिटी के दो वेरिएंट के साथ आता है और यह 200 वाट का पावर कंज्यूम करता है, जबकि Symphony Sumo 75 लीटर और 115 लीटर के वाटर टैंक की कैपेसिटी के दो वेरिएंट के साथ आता है और यह मैक्सिमम 190 वाट का पावर कंज्यूम करता है। दोनों कूलर्स के सामने आपको वाटर लेवल इंडिकेटर मिलता है। Crompton Optimus में मार्किंग की गई है और यह पूरे टैंक को कवर करता है, जबकि Symphony Sumo में वाटर इंडिकेटर लगभग आधे टैंक को ही कवर करता है और इसमें किसी भी तरह की मार्किंग नहीं की गई है। दोनों ही कूलर्स में क्रोम फिनिश कंट्रोल नॉब मिलता है। Crompton Optimus में तीन कंट्रोल नॉब मिलता है, जिसे आप देखकर कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि एक नॉब पावर ऑन और ऑफ का होता है। बाकी दोनों ही कूलर्स में एक नॉब से फैन स्पीड और दूसरे से वाटर फ्लो और स्विंग कंट्रोल होता है। क्रॉम्पटन दावा करता है कि उसका कूलर 650 वाट तक के एरिया को कूल करता है और 55 फुट तक का एयर डिलीवरी देता है, लेकिन रियलिटी में यह 30 फुट तक का एयर डिलीवरी देता है और लगभग 400 स्क्वायर फुट तक के एरिया को बड़े आराम से कूल कर सकता है। Symphony Sumo दावा करता है कि इसका कूलर 498 स्क्वायर फुट तक के एरिया को कूल करता है, लेकिन रियलिटी में यह लगभग 25 फुट का एयर डिलीवरी देता है और 300 स्क्वायर फुट तक के एरिया को कूल कर सकता है। दोनों ही कूलर्स में अच्छी क्वालिटी के high density honeycomb cooling pad मिलते हैं। Symphony Sumo में आगे की तरफ छोटा सा आइस चैम्बर मिलता है, जबकि Crompton Optimus में ऊपर की तरफ बहुत बड़े साइज का आइस चैम्बर मिलता है और पानी भी पहले इसी आइस चैम्बर में आता है और फिर हनीकॉम्ब पर डिस्ट्रीब्यूट होता है, जिसका फायदा यह होता है कि ठंडा पानी हनीकॉम्ब पर तुरंत जाकर बढ़िया कूलिंग देता है। Symphony Sumo iPure console feature के साथ आता है, जो कि मल्टी स्टेज एयर प्योरिफिकेशन का काम करता है, जैसे smell filter, allergy filter, bacteria filter और हनीकॉम्ब पैड, जो 2.5 पीएम के वॉश फिल्टर के साथ आता है। जबकि Crompton Optimus में ऐसा कोई फीचर नहीं है, बल्कि इसमें तीनों साइड में मॉस्किटो नेट लगे हुए हैं और आगे से भी इसके लोअर्स को पूरी तरह से बंद किया जाता है, जिससे इसमें मच्छर नहीं घुस पाते और धूल भी नहीं जाती है। इसके अलावा Crompton Optimus में ऑटो ड्रेन का फीचर मिलता है, जिससे आप कूलर के पानी को बाल्टी वगैरह में आराम से निकाल सकते हैं। जबकि Symphony Sumo में नीचे वॉल्व दिया गया है, जिससे इसे ड्रेन किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए आपको इसे बाथरूम में या फिर बाहर ले जाकर के इसे ड्रेन करना पड़ेगा। दोनों ही कूलर्स में अच्छी क्वालिटी का मोटर यूज हुआ है और इन्हें रस्ट से बचाने के लिए अच्छे तरीके से कवर किया गया है। क्रॉम्पटन में ओवरलोड प्रोटेक्शन और सिम्फोनी में S M P S technology use किया गया है, जो इनके मोटर को जलने से बचाते हैं।
दोनों ही कूलर इन्वर्टर कॉम्पिटेबल हैं, क्योंकि एक 200 वाट का पावर कंज्यूम करता है और दूसरा 190 वाट का पावर कंज्यूम करता है, जिससे इन्हें बड़े आसानी से इन्वर्टर से यूज किया जा सकता है। Crompton Optimus में ह्यूमिडिटी कंट्रोल का फीचर मिलता है, जिससे हनीकॉम्ब पर गिरने वाले पानी की क्वांटिटी को हाई और लो पर सेट करके ह्यूमिडिटी को कंट्रोल किया जा सकता है, जबकि Symphony Sumo में ऐसा कोई फीचर नहीं मिलता है। साथ ही क्रॉम्पटन में ऑटो फील का फीचर मिलता है, जिसमें आपको पानी भरने की जरूरत नहीं पड़ती है। इसे आप टैप से कनेक्ट करके छोड़ सकते हैं और पानी कम होने पर यह ऑटोमेटिकली पानी भर देता है, जबकि Symphony Sumo में ऑटो फील का फीचर नहीं मिलता है। लेकिन इसमें पानी भरने के लिए पाँच फुट के साइज का अच्छी क्वालिटी का एक पाइप मिलता है। दोनों ही कूलर्स में इजी मोबिलिटी के लिए कैस्टर व्हील लगे हुए हैं और इन्हें लॉक भी किया जा सकता है। Crompton Optimus के 65 लीटर के वेरिएंट की लंबाई 43 सेंटीमीटर, चौड़ाई 44 सेंटीमीटर और ऊंचाई 120 सेंटीमीटर है और इसका वेट 14 किलो 900 ग्राम है, जबकि Symphony Sumo की लंबाई 48 सेंटीमीटर, चौड़ाई 70.7 सेंटीमीटर और ऊंचाई 107.3 सेंटीमीटर है और इसका वेट 13 किलो 400 ग्राम है। Crompton Optimus के 65 लीटर वेरिएंट का प्राइस तेरह हजार रुपए के आसपास रहता है। 100 लीटर के वेरिएंट का प्राइस चौदह हजार से पंद्रह हजार रुपए के बीच रहता है और 65 आई का प्राइस सत्रह हजार रुपए के आसपास रहता है। इसका 65 आई वेरिएंट इलेक्ट्रॉनिक पैनल के साथ आता है। इसमें कंट्रोल नॉब की जगह बटन दिए गए हैं और इसे रिमोट से भी कंट्रोल किया जा सकता है। Symphony Sumo के 75 लीटर के वेरिएंट का प्राइस तेरह हजार रुपए के आसपास रहता है और इसके 115 लीटर के वेरिएंट का प्राइस पंद्रह हजार रुपए के आसपास रहता है। दोनों ही कूलर्स मेड इन India हैं और एक साल की वारंटी के साथ आते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि दोनों ही कूलर्स में Crompton Optimus बेहतर कूलर है और ज्यादा फीचर्स के साथ आता है। इन दोनों ही कूलर्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप हमारे रिकमेंडेड कूलर्स की लिस्ट का पीडीएफ भी डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। इस पीडीएफ में मैंने flipkart और अमेजन दोनों का ही लिंक दिया हुआ है। आप दोनों ही जगह पर प्राइस चेक कर करके जहां पे भी आपको सस्ता मिलता है कूलर्स को बाई कर सकते हैं। वीडियो यूजफुल लगे तो इसे लाइक और शेयर करें और इसी तरह के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.